Classification of Magnetic Material की फिर से एक और sheet बनाई जो कि रिवाइज करवा रही है आपको इस topic को कि solenoid के case में B क्या होता है mu not ni H क्या है हमने कर लिया, I क्या है ये भी हमने कर लिया, क्या हमने कर लिया ये relation हमने कर लिया, Curie's law हमने किया था C upon T लेकिन यहाँ पर Curie's law क्या होता है, कि काई is equal to C upon T minus Tc वे T is Curie's temperature, वो गयता है एक minimum temperature होता है अगर आप किसी भी magnetic substance का temperature इस minimum temperature से बढ़ा कर दो तो इसकी magnetic property खतम या कम होनी start हो जाती है तो denominator बढ़ेगा, तो काई की value कम हो जाएगी और जितना कम होगा काई magnetic property उत्ति reduce हो जाएगी, यह Curie's law हमने किया हुआ है पैरा magnetic substance हमने पढ़ लिया, यह हमने नहीं किया इसमें अपने booklet में लिख लो, यहाँ M की जगा I लिख लो I I और H यहाँ है, यह capital M का मतलब यहाँ पर I है तो यह I कर लो, तो I और H upon T P for temperature का graph हमने नहीं किया, यह याद कर सकते हो क्योंकि Curie's law का proof, Curie's law के बारे में detail हमने नहीं की पर अगर mark करने को आ जाए Curie's law के उपर की I और H by T का क्या relation है या क्या graph है तो ऐसा graph आप mark कर सकते हैं हमने ferro पढ़ लिया, ferro magnetic substance किया, हमने dia magnetic की सारी properties की याद है पर हमने यह नहीं किया, dia magnetic का temperature और kai का relation, kai, dia का मेंशा negative होता था, तो देखो kai is negative, तो यह graph mark करने को आएगा, यह mark कर लें प्रीज इसमें, ठीक है, फिर हमने ferro और para की properties की, इन properties में हमने यह नहीं किया, kai का औ यह mark करें प्लीज, ठीक है आतर, यह सब हमने कर लिया, यह comparison chart है, यह करने की जुरूत नहीं है, sufficient है, his stresses हमने कर लिया, soft iron steel को हमने compare कर लिया, tangent law हमने कर लिया, vibration magnetometer का formula हमने कर लिया, यह सारे formula मैंने note कर दिये, ताकि यह जो companies की त्यारी करेंगे, यहीं से mark कर लें, बस उनको N CRT booklet open करने की जुरूत नहीं है,